तो हेलो my rider family finally दोस्तों बजाज कंपनी अब इंडियन टू व्हीलर मार्केट में अपनी एक नई बाइक पल्सर N125 को बहुत ही जल्द लॉन्च करने के लिए जा रही है, जो कि इंडिया में बहुत ही ज़्यादा शानदार स्पोर्टी लुक के साथ आने वाली है। अगर आप भी 2024 में एक नई 125 सीसी की बाइक को परचेज करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप ये गलती बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि दोस्तों बजाज कंपनी की जो N one bike है, वो लुक के मामले में सभी बाइकों से बेटर होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये बाइक इंडिया में कब तक लॉन्च होने वाली है, बाइक का जो प्राइस है वो आपको इंडिया में कितना देखने के लिए मिलेगा और ये बाइक इंडिया में कब तक लॉन्च हो जाएगी तो सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों, अगर हम बाइक के लुक के बारे में बात करें तो बाइक में बहुत ही ज़्यादा शानदार स्पोर्टी लुक आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर हम बाइक के फ्रंट सेक्शन के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में प्रोजेक्टर हेडलैम्प की एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा और बाइक के जो इंडिकेटर हैं वो हेलोजन में देखने के लिए मिलेंगे और बाइक के रेयर में एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा और बाइक में डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाला है। अगर हम बाइक के ब्रेकिंग के बारे में बात करें तो बाइक में सिंगल डिस्क ब्रेक के साथ बाइक में सिंगल चैनल एबीएस का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में 124.9 सीसी का oil cool four stroke three valve engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी पावर को प्रोड्यूस करने वाला है। अगर हम बाइक के सस्पेंशन सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क और बाइक के रेयर में मोनोशॉक सस्पेंशन का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बाइक के फीचर्स के बारे में बात करें तो बाइक में Bluetooth connectivity, USB charging port, side stand cut off sensor और बाइक में ऑटो कट ऑफ़ सेंसर जैसे काफ़ी सारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी फीचर देखने के लिए मिलेंगे। ओवरऑल बाइक का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश, काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव आपको देखने के लिए मिलेगा। बाइक में आपको बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल सीट भी आपको देखने के लिए मिलेगी। तो फाइनली अगर हम बाइक के प्राइसिंग और बाइक की लॉन्च डेट के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में आपको मात्र एक लाख बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर इंडिया में अवेलेबल हो जाएगी। अगर हम बाइक के लॉन्च डेट के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में दो से तीन महीनों में कभी भी लॉन्च हो सकती है। बाकी दोस्तों, इस बाइक को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, क्या आप भी इस बाइक का इंडिया में लॉन्च होने का इंतज़ार कर रहे हैं? मुझे कमेंट बॉक्स में comment कर कर बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज की इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then bye, take care.